दोस्तों, स्वागत है आपका Rishabh Ki Pathshala में। आज का हमारा टॉपिक रहने वाला है रौद्र रस। कौन सा? रौद्र रस। इसके पहले हम अपने चैनल पर आपको रस, समास, इन सभी के वीडियोस आपको उपलब्ध करा चुके हैं संधि से रिलेटेड। और अगर आप वो वीडियोस देखना चाहते हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से क्लिक करके उन वीडियोस को देख सकते हैं। तथा अगर आपको वीडियो अच्छे लगें तो आप उन्हें लाइक और शेयर भी कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आपको ऐसे ही वीडियोस आगे भी देखने को मिलते रहें। ठीक है, और आज का हमारा टॉपिक रौद्र रस रहने वाला है। इससे पहले हमारे कई रस के जो कई सारे टाइप्स हैं उनके वीडियोस आ रहे हैं डेली डेली, आप लोग समझ सकते हैं, उन्हें देख सकते हैं और, अ, उन रसों को समझ सकते हैं, जिससे कि आपका आने वाले एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन गलत ना हो। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक रौद्र रस। रौद्र रस, जिस रचना को पढ़कर या सुनकर हृदय में क्रोध के भाव को भाव उत्पन्न होता है, वहां पर कौन सा होता है? रौद्र रस होता है। जैसे कि आप लोगों का नाम से ही पता चल रहा है, रौद्र, रौद्र माने रौद्र जो है वो पर्यायवाची होता है किसका? क्रोध का। ठीक है, यानी कि यहाँ पर क्या होगा, ऐसा कोई, ऐसी कोई का, ऐसा कोई काम हो जाए या ऐसी कोई रचना पढ़कर या देखकर हमें क्या हो जाए, हृदय में कैसा भाव उत्पन्न हो जाए, क्रोध का भाव उत्पन्न हो जाए, गुस्सा आने लगे, जिसे हम कहते हैं ना एंगर, तो वहां पर क्या होता है, रौद्र रस होता है। ठीक है, और इसीलिए इसका स्थायी भाव क्या है, क्रोध। क्योंकि कौन सा भाव मन में उत्पन्न हो रहा है, क्रोध का। स्थायी भाव क्या हो गया, क्रोध हो गया। इसके बाद एग्जाम्पल क्या है, एग्जाम्पल देख लेते हैं। ठीक है, जो राउर अनुशासन पाऊं कंदुक ईव ब्रह्मांड उठाऊं। क्या मतलब है इसका? ये उस समय की बात है जब आपने देखा होगा जनक, जब सभी लोग धनुष उठा रहे होते हैं और जनक जी की, अ, सभा लगी होती है और, अ, आप कोई भी उठा नहीं पाता है, तब जनक जी खड़ा होकर कुछ ऐसे कटु शब्द बोलते हैं जो सुनकर लक्ष्मण जी को गुस्सा आ जाता है। तो वो गुस्से में खड़े होकर बोलते हैं, जो राउर अनुशासन पाऊं कंदु के ब्रह्मांड उठाऊं। मतलब भगवान राम की अगर आज्ञा पा जाऊं तो ब्रह्मांड को गेंद की तरह उठा लूं। ठीक है, तो गुस्से में बोलते हैं, एंगर में बोलते हैं। ठीक है, तो इसीलिए इन पंक्तियों में कौन सा है रस है, रौद्र रस है। इसके बाद इसी तरह एक आपने और रामायण में देखा होगा, बहुत ही फेमस एग्जाम्पल है क्या, विनय न मानत जलद जड़ गए तीन दिन बीत, बोले राम सकोप तब भय बिन होए न प्रीत। जब ये उस समय की बात है जब श्री राम जी, अ, समुद्र की जब वो बनाना होता है ना, जब लंका जा रहे होते हैं तो म-, ब्रिज बनाते हैं, पुल बनाते हैं, राम सेतु, तो उसमें क्या होता है कि, अ, ये ज-, उससे समुद्र देवता से वो रास्ता मांगते हैं कि हमें रास्ता दे दीजिए। तो उसके लिए ये क्या करते हैं, तीन दिन बैठ करके पूजन करते हैं कि हमें रास्ता मिल जाए। जब वो रा-, समुद्र देवता रास्ता नहीं देते हैं तब श्री राम जी को गुस्सा आ जाता है, तब वो, अ, चाप चढ़ाते हुए बोलते हैं, विनय न मानत जलधि चढ़, विनय से नहीं मान रहे हैं तो क्या हो गए तीन दिन बीत, बोले राम सकोप तब, भय बिन होए ना प्रीत। तब बोले कि भय के बिना प्रीत नहीं होगी। ठीक है तो उसके आगे का जो भी कंटेंट है वो तो आप लोगों ने रामायण में देखा ही होगा। फ़िलहाल ये भी ये भी क्या, ये ये लाइंस भी कब किसमें कही गई हैं? गुस्से में कही गई हैं, क्रोध में कही गई हैं, इसलिए यहाँ पर भी रौद्र रस होगा। I hope आपको रौद्र रस समझ में आ गया होगा। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिएगा और लोगों तक शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे आपको आगे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।